अस्सलाम व्यूअर्स, मैं Yasir Kayani और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इस वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और फॉलो ज़रूर करें और साथ कमेंट सेक्शन में कमेंट्स ज़रूर किया करें। बसा औक़ात आपके कमेंट्स हमारे लिए इस वीलॉग को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए कारगर और मुफीद साबित होते हैं। आज हमारा मौजू है सर दर्द की इकसाम और इसका इलाज। सबसे पहले हम वन बाय वन सर दर्द की वजूहात को बयान करेंगे और फिर इसके बाद इसकी इकसाम और इलाज बयान करेंगे। सर दर्द की वजूहात में से सबसे पहली और बड़ी वजह इंसानी जिस्म में जो फ़ाज़िल मवाद या मादे होते हैं वो ख़ारिज नहीं हो पाते, जिसकी सबसे बड़ी मिसाल कब्ज़ है कि जिन मादों को ख़ारिज होना चाहिए जब वो ख़ारिज नहीं होते तो बसा औक़ात वो जिस्म में रियाह को पैदा करते हैं और इस तरह पट्ठों में तनाव आ जाता है, तो जिसकी वजह से सर दर्द हो सकता है। दूसरी वजह है नींद की कमी। बसा औक़ात इंसान अपनी नींद पूरी नहीं करता, इस चीज़ का मुतहम्मिल नहीं हो सकता कि वो मुसलसल अपना काम जारी रखे, तो इस तरह नींद की कमी की वजह से भी सर में दर्द हो सकता है। तीसरी वजह है थकावट। यह थकावट ज़हनी भी हो सकती है और जिस्मानी भी। जब तक हम जिस्म को आराम जो उसकी बुनियादी ज़रूरियात में से है वो नहीं पहुंचाते तो ये चीज़ भी सर दर्द का सबब बन सकती है। नंबर चार है नज़ला ज़ुकाम। नज़ला ज़ुकाम में बसा औक़ात इंसान के जिस्म से बहुत ज़्यादा मवाद ख़ारिज हो जाता है और बाज़ औक़ात नाक बंद होने की वजह से भी वो मवाद जमा हो जाता है, जिसकी बदौलत सर में दर्द हो सकता है। नंबर पाँच, कमज़ोरी नज़र। कि बसा औक़ात इंसान की नज़र कमज़ोर होती है और उसको ऐनक का इस्तेमाल करना चाहिए। जब वो ऐनक का इस्तेमाल नहीं किया जाता तो ये चीज़ भी सर दर्द का सबब बन सकती है और ऐसा सर दर्द अमूमन मुसलसल देखा गया है कि ऐसे लोग सर दर्द की शिकायत करते हैं, लेकिन जब ऐनक लगाते हैं तो सर दर्द ख़त्म हो जाता है। बंदिश रियाह कि बाज़ औक़ात हम ऐसी ग़िज़ाएँ खाते हैं जिससे जिस्म में कसरत से हवा पैदा होती है, जिस तरह चिकन, आलू, काले चने, करेले और सख्त बादाम वगैरह। ये चीज़ें खाने से जिस्म में रियाह पैदा हो जाती है। अगर रियाह ख़ारिज हो जाए तो फिर कोई मसला नहीं, लेकिन अगर रियाह जिस्म से ख़ारिज ना हो तो इससे भी पट्ठों और शरियानों में तनाव आ जाता है और सर दर्द हो जाता है। इसके बाद है बकसरत दिमागी काम करना, और दिमागी काम बहुत ज़्यादा करने की वजह से भी सर दर्द होती है। और अमूमन ये ऐसे लोग जो कसरत से मुतालिया करते हैं या टीचर साहबान जो बहुत ज़्यादा अपनी कुव्वतें टीचिंग पर सरफ़ करते हैं, तो ऐसे अशख़ास सर दर्द के मर्ज़ में मुब्तला हो सकते हैं। इन वजूहात के बयान के बाद अब सर दर्द की अक़साम की तरफ आते हैं। बसा औक़ात इंसान को सारे सर में दर्द होता है।
तो ऐसे में अगर आपके पास कोई दवाई नहीं है तो पानी उबाल कर रखें और जब वो पानी नीम गर्म हो तो उसको पिएँ। इससे आपका जिस्म एक तो हल्का फुल्का हो जाएगा, फाजिल मवाद ख़ारिज हो जाएंगे और पट्ठों और शरियानों में जो तनाव होगा वो ख़त्म हो हो जाएगा और आपका सर दर्द ख़त्म हो जाएगा। आधे सर का दाएं तरफ का दर्द, इसको तिब की ज़बान में दर्द असाबा कहा जाता है। तो दर्द असाबा में जिस्म में हरारत की कमी होती है, चूँकि मज़ाज बलगमी होता है, तो इस तरह जो रिया बनती हैं वो हरारत की कमी के बायस ख़ारिज नहीं हो पाती। तो इस तरह दाएं तरफ आधा सर जो है उसमें दर्द रहता है। तो इसमें भी आप पानी को उबाल लें और नीम गर्म पानी के साथ ये जो फार्मूला आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये चार चीज़ें लेकर आप इनको पीस लें। मुसब्बर चूँकि कड़वा होता है तो इस तरह ये दवाई शायद आप इस्तेमाल करें तो आपको बहुत ज़्यादा कड़वी लगे और आप इससे मुतनफ़र हो जाएं। तो खाली कैप्सूल ले लें, इस दवाई को कैप्सूल्स में भर लें और नीम गर्म उबले हुए पानी के साथ इस्तेमाल करें तो आपको फौरी तौर पर सर दर्द से निजात मिल जाएगी। तो अगर चालीस साल से ज़ायद उम्र वाला मरीज़ है तो उसको आधी चम्मच इसकी मिकदार इस्तेमाल करवाएं। तो इसी तरह चालीस साल से जैसे जैसे उम्र कम होती जाएगी इसकी मिकदार में कमी करते जाएं। अब दूसरी जो इसकी किस्म है वो है बाएं तरफ आधे सर का दर्द। इसको दर्द शकीका कहा जाता है। ये गर्मी खुश्की की वजह से होता है कि जिस्म में हरारत तो बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन खुश्की की वजह से जो मसाम हैं वो भी बंद हो जाते हैं और बसा औक़ात कब्ज़ हो जाती है, जिसकी वजह से वो हरारत ख़ारिज नहीं हो पाती। रिया जो है वो पट्ठों और शरियानों में तनाव पैदा कर देती है और बसा औक़ात माथे पर आप बाएं तरफ देखेंगे कि शरियान फूली हुई नज़र भी आएगी और ऐसे महसूस होता है सर फटने वाला है। तो ऐसे में भी आप उबले हुए पानी के साथ जो नीम गर्म हो, ये स्क्रीन पर आप फार्मूला देख सकते हैं, इन चार चीज़ों को पीस लें और आधी चम्मच उस नीम गर्म उबले हुए पानी के साथ इस्तेमाल करें तो फौरी तौर पर आप देखेंगे कि पट्ठों का तनाव कम होने के साथ साथ फाजिल मवाद भी खारिज हो जाएंगे और आपको सर दर्द से निजात मिल जाएगी। दर्द असाबा यानी आधे सर का दाएं तरफ का दर्द या दर्द शकीका यानी आधे सर का बाएं तरफ का दर्द या सारे सर में यक लख्त या एक बार ही जो दर्द होता है, इन तमाम दर्दों से छुटकारे के लिए बेहतरीन और मुस्तकिल इलाज यही है कि आप पानी को जब भी पिएँ तो कोशिश करें कि उबाल कर पिएँ और वो नीम गर्म हो। अगर गर्मी का मौसम हो तो आप पहले अगर ठंडा या नॉर्मल पानी पी लेते हैं तो आखिर पर एक कप नीम गर्म उबला हुआ पानी ज़रूर पिएँ। तो सर्दी में कोशिश यही करें कि हमेशा पानी उबला हुआ हो और नीम गर्म हो। तो इस तरह आप हमेशा हमेशा के लिए सर दर्द से छुटकारा हासिल कर सकेंगे। अब मुझे अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।